दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल RAJ TUTORIAL HINDI में। आज की वीडियो में हम voltage drop के बारे में जानेंगे। दोस्तों इलेक्ट्रिकल में ये टर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है, voltage drop. तो voltage drop क्या होता है और किन किन चीज़ों पर ये डिपेंड करता है, आज की वीडियो में हम बहुत ही अच्छी तरह से जानने वाले हैं। दोस्तों voltage drop मतलब ड्रॉप का मतलब क्या होता है दोस्तों, गिरना मतलब कि लॉस होना, मतलब कि voltage में जो लॉस होता है उसको हम voltage drop कहते हैं। दोस्तों मान के चलिए कोई ट्रांसमिशन लाइन है, उसको हम सब स्टेशन को पावर देते हैं, तो ट्रांसमिशन लाइन में यहाँ पे सब स्टेशन मान के चलिए वन थर्टी टू के बी का ये सब स्टेशन है, वन थर्टी टू के बी का सब स्टेशन, तो यहाँ पर वन थर्टी टू के बी चाहिए, लेकिन यहाँ से हम ट्रांसमिट करेंगे वन थर्टी थ्री के बी, तब जाके हमको वन थर्टी टू के बी मिलेगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे ये जो यहाँ पे हम सप्लाई कर रहे हैं, तो इसका जो लेंथ है, इसके अंदर कितना रेजिस्टेंस होगा, इसमें इम्पिडेंस हो जाए, रिएक्टेंस होंगे, तो इसके कारण जो इसका जो voltage गिरेगा दोस्तों, जो लॉस होगा voltage का, देखिए ये वन थर्टी थ्री से क्या हो गया, वन थर्टी टू हो गया, मानो वन के बी का यहाँ पे लॉस हो गया। तो इसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, voltage drop कहते हैं दोस्तों। ये हमारा जो लॉस हो रहा है, voltage गिर रहा है, इसी को voltage drop कहते हैं। अगर आप कोई मोटर भी चला रहे हैं, मान के चलिए ये हमारी मोटर है, इसको हम सप्लाई आर वाई बी देते हैं, आर वाई बी देते हैं, तो ये फोर फोर्टी वोल्ट, अ, सप्लाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर फोर फोर्टी नहीं पहुँचेगा, यहाँ पर फोर थर्टी एट वोल्ट। तो ये जो लॉस होगा दोस्तों, ये, ये जो हमारा ये लाइन में जो लॉस हो रहा है रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस के कारण जो लॉस होता है, उसको हम voltage drop कहते हैं। क्योंकि ये फोर फोर्टी है, यहाँ पर फोर थर्टी एट पहुँचे तो टू वोल्ट का हमारा यहाँ पर लॉस हो गया, हो गया, तो इसको हम क्या कहते हैं, voltage drop. दोस्तों voltage drop तो समझ में आ गया होगा। अब ये किन किन बातों पर ये निर्भर करता है, मतलब कि voltage drop किस पे डिपेंड करता है कि वो voltage drop हो जाएगा, मतलब voltage लॉस हो जाएगा। पहला है हमारा दोस्तों point, current flow through the cable, मतलब कि हमारा जो केबल के थ्रू या कंडक्टर के थ्रू जो करंट फ्लो होता है, जो हमारा करंट फ्लो होता है दोस्तों, उसमें जितना करंट फ्लो होगा उतना हमारा voltage drop क्या होगा कि ज़्यादा होगा। मतलब कि हमारा करंट जितना फ्लो होगा उतना ही voltage drop ज़्यादा होगा, जाहिर सी बात है दोस्तों। अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, लेंथ ऑफ द केबल. मान के चलिए ये हमारे दस मीटर की लेंथ है, तो वहाँ पे voltage drop फाइव वोल्ट है। अगर यहाँ पे ये बीस मीटर का है तो यहाँ पे voltage drop ये बीस मीटर का है तो voltage drop यहाँ पे टेन वोल्ट हो जाएगा। मतलब कि अगर हम लेंथ केबल का बढ़ाते हैं या कंडक्टर का बढ़ाते हैं तो वहाँ पर भी हमारा voltage drop इंक्रीज होता है। अब तीसरे पॉइंट और मेन पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों, इम्पीडेंस ऑफ द कंडक्टर. मतलब कि कंडक्टर में जो इम्पीडेंस होता है उसके कारण भी क्या होता है कि हमारा voltage drop बढ़ता है दोस्तों। इम्पीडेंस क्या होता है दोस्तों, इम्पीडेंस जो होता है वो रेजिस्टेंस और इंडक्टर का क्या है कि एक सबमिशन है। तो इसके कारण जो हमारा सर्किट में लॉस होता है वो क्या होता है कि Voltage drop के कारण ड्रॉप होता है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये मान के चलिए एक सर्किट है, ये ये एसी सप्लाई हम इसको दिए, यहाँ पे एसी सप्लाई हम इसको दिए, यहाँ पे सर्किट में क्या है, एक रजिस्टर लगा हुआ है, यहाँ पर एक इंडक्टर लगा हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर ये एसी सप्लाई हमारा क्या हो रहा है कि टू टू थर्टी वोल्ट यहाँ पे सप्लाई यहाँ पे जा रही है, टू थर्टी वोल्ट यहाँ पे जा, जा रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि रजिस्टर लगा हुआ है, ये यहाँ पे इंडक्टेंस है, मतलब कि इसका रजिस्टेंस है, इंडक्टेंस है, और इसके कारण जो हमारा यहाँ पे Voltage drop हो जाएगा, मान लीजिए टू थर्टी वोल्ट यहाँ पर भी है तो टू थर्टी वोल्ट, लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि हमारा टू ट्वेंटी वोल्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये ये जो रजिस्टेंस और रिएक्टेंस के कारण जो हमारा कमी आता है, क्योंकि ये कुछ तो प्रतिरोध करेगा, क्योंकि रजिस्टेंस का जो काम होता है दोस्तों वो क्या होता है कि वो करंट को फ्लो करने से रोकता है, तो इसके कारण फिर ये थोड़ा कम होगा। और इंडक्टेंस भी यही काम करता है, वो भी क्या करता है कि करंट को फ्लो करने से रोकता है। और इनके दोनों का सबमिशन क्या होता है दोस्तों, ये हमारा इम्पिडेंस होता है। तो इनके कारण यहाँ पर टू थर्टी वोल्ट है, लेकिन रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस के कारण टू ट्वेंटी वोल्ट हो जाए हो जाएगा, तो टू थर्टी या टू ट्वेंटी, तो यहाँ पर क्या होगा टेन वोल्ट का हमारा यहाँ यहाँ पर लॉस हो रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, टेन वोल्ट का ये Voltage drop हुआ। तो दोस्तों मैं आपको एक बता देता हूँ, एक मान के चलिए यहाँ पर अगर निकालना है तो यहाँ पर अगर इम्पिडेंस इसका निकालना है, इम्पिडेंस मतलब आर और जेड का इम्पिडेंस है, तो ये सीरीज में है दोस्तों, ये देखिए ये हमारी सीरीज में है। तो इसका जो फार्मूला होता है दोस्तों वो होता है Z is equal to, Z किसको बोलते हैं दोस्तों, ये जेड हम इम्पिडेंस होता है, जेड हमारा इम्पिडेंस होता है, और Z equal to R square plus X square होता है, ये रूट में। तो ये फार्मूले से हम इम्पिडेंस यहाँ पर निकाल दें। इस इम्पिडेंस के कारण जो हमारा लॉस होगा वो कितना होगा, वो Voltage drop में काउंट होता है। और अगर इसी को अगर पैरेलल में है, अब देखिए रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस क्या है कि हमारे पैरेलल में एसी सप्लाई के, तो यहाँ पर जो हमारा इम्पिडेंस होगा जेड इक्वल टू वो होगा आर प्लस जे एक्स. ये जे क्या है दोस्तों, एक इमेजिनरी कंपोनेंट है, ये क्या है, इमेजिनरी कंपोनेंट है, इसका वैल्यू कुछ भी हो सकता है, इमेजिनरी कंपोनेंट है ये इमेजिनरी, इसका वैल्यू जो जे का वो मान के चलिए माइनस रूट वन या ऐसे कुछ करके होता है। तो इमेजिनरी इसको हमेशा ऐसे ही फॉर्म में रखते हैं जैसे मालूम चलेगा कि ये हमारा पैरेलल में सर्किट है। तो इन दोस्तों जो हमारा तीसरा पॉइंट था इम्पिडेंस ऑफ द, अगर कंडक्टर का इम्पिडेंस जितना ज़्यादा है, आप समझ लीजिए कंडक्टर का इम्पिडेंस जितना ज़्यादा है मतलब जेड जितना ज़्यादा है Voltage drop भी उतना ही ज़्यादा होगा। तो दोस्तों हम कह सकते हैं जो, जो voltage drop होता है वो हमारा सर्किट में क्या होता है कि रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस पे डिपेंड करता है, मतलब कि इम्पिडेंस पे डिपेंड करता है। तो voltage में जो लॉस हुआ वो दोस्तों मान के चलिए ट्रांसमिशन लाइन में हम इसका डिफिनेशन ऐसे कर सकते हैं, जो ट्रांसमिशन लाइन में जो इम्पिडेंस के कारण जो हमारा लॉस होता है और केबल ऑफ लेंथ के कारण जो लॉस होता है और current flowing through the cable के मतलब जितना करंट हमारा फ्लो कर रहा है उसके कारण जो लॉस होता है वो हमारा क्या है होता है कि voltage drop होता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको voltage drop बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल RAJ tutorial hindi को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ही इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आता रहता हूँ।